Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर कार खरीदते समय लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि उन्हें petrol engine कार खरीदना चाहिए या फिर diesel engine कार खरीदना चाहिए। तो आगे इस वीडियो में आपको 10 अलग-अलग पॉइंट्स पे इन दोनों ही टाइप के कार्स को आपस में कंपेयर करके बताऊंगा कि किन किन पॉइंट्स पे कौन सा कार बेहतर होता है, ताकि आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सही कार चुन सके। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, जो कंपैरिजन का सबसे पहला पॉइंट है वो है फ्यूल की एफिशिएंसी, या हम लोग माइलेज भी कह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग माइलेज को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए, जब इंजन के सिलेंडर के अंदर में एक लीटर diesel जलता है तो वो एक लीटर diesel एक लीटर petrol के मुकाबले ज़्यादा एनर्जी रिलीज करता है, जिस वजह से जो diesel engine है वो ज़्यादा power प्रोड्यूस करता है एक लीटर फ्यूल यानी कि एक लीटर diesel से। और यही कारण है कि आपको जो diesel engine वाली गाड़ियां हैं उनसे 15 से 20 प्रतिशत ज़्यादा फ्यूल की एफिशिएंसी या फ्यूल का जो माइलेज है वो आपको मिलेगा petrol engine के मुकाबले। तो माइलेज अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो आपको diesel engine वाली गाड़ी ही खरीदनी चाहिए। अगला जो पॉइंट है वो है नॉइज एंड वाइब्रेशन। अब बहुत से लोग चाहते हैं कि उनका गाड़ी जो चले तो स्मूथली चले, तो मैं आपको बता दूं कि जो diesel engine होता है वो हेवियर होता है, भारी होता है, बड़ा होता है, बल्कियर होता है, और इस वजह से जो diesel engine के पार्ट्स होते हैं वो भी petrol engine के मुकाबले साइज में बहुत ही ज्यादा बड़े होते हैं। अब इससे ये फर्क आता है कि जब इन बड़े साइज वाले diesel engine का जब ऑपरेशन होता है तो ये नॉइजी होता है, ये आवाज करता है। इसके साथ ही साथ यहाँ पे वाइब्रेशन भी petrol engine के मुकाबले ज़्यादा देखने को मिलता है। हालांकि आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजी में जो नॉइज है, जो वाइब्रेशन है, जो हार्शनेस है वो कम हो गया है, लेकिन फिर भी petrol engine के मुकाबले diesel engine में ज़्यादा होता है। तो अगर आप चाहते हो कि स्मूथली आपको चलाना है गाड़ी को तो फिर आपको petrol engine को ही चुनना चाहिए। अगला पॉइंट है maintenance एंड सर्विसिंग cost. तो फ्रेंड्स, कुछ सालों पहले तक जो diesel engine की गाड़ियां थी उनका maintenance और सर्विस cost petrol engine की गाड़ियों के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा था। वजह कुछ हद तक यह भी था कि India में जो diesel अवेलेबल था वो लोअर क्वालिटी का अवेलेबल था, जिससे लॉन्ग रनिंग में ये हो रहा था कि जो diesel फिल्टर है या इंजन के जो बाकी पार्ट्स है वो ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जा रहे थे या उनका ज़्यादा maintenance का जरूरत पड़ जा रहा था। हालांकि आज के टाइम पर ऐसा नहीं है, जो फ्यूल का क्वालिटी है वो बहुत ही इंप्रूव हो चुका है। फिर भी कंपैरिजन करोगे तो आज भी आपको जो diesel engine वाली गाड़ियां हैं उनका सर्विसिंग का चार्ज या फिर उनका सर्विसिंग cost, जो maintenance cost है वो petrol engine वाली गाड़ियों के मुकाबले ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। अगला पॉइंट है spare parts price and availability. अब फ्रेंड्स, चाहे petrol की कार हो चाहे diesel की कार हो, अक्सर कार ओनर या फिर वर्कशॉप ओनर के सामने ये मुश्किल आता है कि बहुत सारे ऐसे कंपनीज के कार होते हैं जिनका पार्ट्स मार्केट में ईजिली अवेलेबल नहीं होता है और इस वजह से भी बहुत बार जो गाड़ियां हैं वो महीनों खड़ी रह जाती है। और इसका वन स्टॉप सॉल्यूशन है boodmo डॉट कॉम, जो कि ऑनलाइन स्पेयर पार्ट्स के एक्सपर्ट है। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे फ़ायदा ये है कि चाहे आपको इंडियन कंपनीज की कार हो, चाहे विदेशी कंपनी की कार हो, इन सारी ही कंपनीज के कार के जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आपको ईजिली यहाँ पे मिल जाएंगे। मैं आपको एग्जांपल भी बताता हूँ। देखिए इंटरफेस बहुत ही सिंपल है, मैंने मारुति सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद मारुति के जितने भी मॉडल्स हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे, तो मैं यहाँ पे बलेनो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद एयर, अब कौन से एयर का है, कौन सा मॉडल है, तो मैं यहाँ पे 2019 को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मॉडिफिकेशन है, यानी कि कौन सा है, petrol है, diesel है, कौन सा वेरिएंट है, तो मैं यहाँ पे एक वेरिएंट कोई सा भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए फ़ायदा क्या है कि इस जो हमारा ऐप है इसमें फ़ायदा ये है कि यहाँ पे आप सिंपली पार्ट्स भी सर्च कर सकते हो या फिर जो ओ ई एम कैटलॉग है वो भी सर्च कर सकते हो, जो कि ईजिली किसी वेबसाइट पे मिलता नहीं है। अब देखिए कैटलॉग में भी आप वेराइटी आप देख सकते हो कि बॉडी के पार्ट्स चाहिए तो बॉडी सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर electrical, engine, suspension, brakes, transmission. मैं क्या करता हूं कि इंजन का कैटलॉग सेलेक्ट कर लेता हूं और कैटलॉग से ही आप पार्ट्स को ऑर्डर भी कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूं। अब देखिए कैटलॉग में एयर क्लीनर आ गया, इसके अलावा जो कैम चेन है ये आ गया, इसके अलावा बहुत सारे ही आपको मॉड्यूल, बहुत सारे कैटलॉग आ गए हैं, तो आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैं सबसे पहले जो दिया हुआ था एयर फिल्टर जो हमारा, उसे ही एयर क्लीनर इस कैटलॉग को सिलेक्ट कर लेता हूं। अब ये जो मॉडल है इसका जो भी पार्ट्स जहां पे भी लगता है ये आप देख सकते हो सारा नाम के साथ आ गया है, कितना क्वांटिटी लगेगा, डिस्क्रिप्शन क्या है, पार्ट नंबर क्या है, ये सब आप इजीली यहां से देख सकते हो। सबसे पहले जो एक नंबर में दिया हुआ है क्लीनर असेंबली एयर, मैं इसे ही सिलेक्ट कर लेता हूं, बाइक ऑप्शन में जाता हूं। अब देखिए अब यहां पे आपको इसका price वगैरह सब कुछ आसानी से आप देख सकते हो कि सात सौ पैंतालीस रुपये इसका price है। अच्छी बात क्या है कि एक दिन में ये डिस्पैच कर दिया जाएगा, टेन डेज का एश्योर्ड रिटर्न भी यहाँ पे दिया जा रहा है और जीएसटी इनवॉइस भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप boodmo डॉट कॉम से जाके अपने कार्स के लिए बहुत सारे पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। petrol कार्स के मुकाबले डीजल कार्स के स्पेयर पार्ट्स का दाम ज्यादा होता है। अगला पॉइंट है फ्यूल price. अब फ्रेंड्स कुछ सालों पहले तक बहुत सारे लोग diesel से चलने वाले कार्स इसलिए खरीदते थे क्योंकि जो फ्यूल का price था, यानी कि जो diesel का price था, वो petrol के मुकाबले बहुत ही कम था। लेकिन पिछले कुछ सालों में ये हो गया है कि जो petrol और diesel का जो price के बीच में गैप है वो कम होते गया है। तो मैं आपको बता दूं कि फ्यूल price के बेस पे इस टाइम पे कार को खरीदना सही नहीं है, क्योंकि बहुत बार अभी ये भी देखने को मिल रहा है कि जो diesel का price है वो petrol से कई कई शहरों में ज़्यादा भी चला जाता है, तो आप इसे बिल्कुल कंसिडर नहीं करें। अगला जो पॉइंट है वो है रीसेल वैल्यू। अब फ्रेंड्स आप फ्रिक्वेंटली अपने कार्स को बेच देते हो कुछ साल चलाने के बाद, तो मैं आपको बता दूं कि जितना मैंने रिसर्च किया है वहां पे मैंने ये देखा है कि जो diesel कार होती है उनका रीसेल वैल्यू petrol कार्स के मुकाबले ज़्यादा होता है।
अगला जो पॉइंट है वो है torque. अब अगला जो मैं आपको दो पॉइंट बताने वाला हूं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें से पहला है torque. अब देखिए, जो diesel कार्स होती है उनका लो speed पे, कम आरपीएम पे torque ज़्यादा होता है। इस वजह से फ़ायदा ये हो जाता है कि आपको कम speed में ओवरटेक करने में आसानी हो जाती है। इसके साथ ही जो diesel car का जो टोइंग, ठीक है, टोइंग जो वैल्यू होता है वो भी ज़्यादा होता है। और एक और पॉइंट जुड़ा हुआ है वो है power आउटपुट। लेकिन जो petrol से चलने वाली कार्स है उनका power आउटपुट ज़्यादा होता है। ज़्यादा इसलिए होता है कि जो petrol engine होता है वो शॉर्ट स्ट्रोक इंजन होता है, उसमें पिस्टन का मूवमेंट कम होता है। वहीं दूसरी तरफ जो diesel engine होते हैं वो कंप्रेशन इग्निशन इंजन होते हैं, कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा होता है। आसान लफ्जों में कहें तो petrol जो हमारा पिस्टन है वो ज़्यादा मूव करता है अप डाउन, और इसलिए से जो petrol engine वाली कार्स है उनका power आउटपुट ज़्यादा हो जाता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल भी बताता हूँ। इस डेटा में आप देख सकते हो कि जो होंडा सिटी का जो petrol वेरिएंट है और जो diesel वेरिएंट है, तो petrol वेरिएंट का जो power है वो diesel वेरिएंट के मुकाबले ज़्यादा होता है, लेकिन diesel वेरिएंट का जो torque है वो petrol से चलने वाले होंडा सिटी के मुकाबले ज़्यादा होता है। तो torque अगर आपको ज़्यादा प्रेफरेंस है तो आप diesel से चलने वाली गाड़ी खरीदें, और अगर आपको power आउटपुट ज़्यादा चाहिए, speed ज़्यादा चाहिए, तो फिर आपको जो हमारा petrol कार है वही खरीदना चाहिए। अगला पॉइंट है एमिशन। तो मैं आपको बता दूं कि जो diesel engine वाली गाड़ियां होती हैं उनके एग्जॉस्ट से साइलेंसर जो धुआं निकलता है उसमें जो पॉल्यूटेंट गैसेस होती है, खासकर carbon monoxide, sulphur oxide, nitrogen oxide, particulate matter, ये सारे जो प्रदूषित वाले गैसेस हैं उनका मात्रा petrol engine कार्स के मुकाबले ज़्यादा होता है। अगला जो पॉइंट है वो है price डिफरेंस। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि देखिए, अगर हम लोग किसी भी मॉडल को अगर आपस में कंपेयर करेंगे तो आप देखोगे कि जो diesel कार्स होती है उनका price petrol कार्स के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा होता है। कई बार ये डिफरेंस एक लाख, डेढ़ लाख, सवा लाख तक भी होता है। तो आप price को भी कंसिडर कर सकते हो। हालांकि diesel कार्स में diesel का फ्यूल का जो रेट है वो कम होता है और माइलेज भी ज़्यादा मिलता है, लेकिन cost जो होता है कार्स का वो ज़्यादा होता है। तो आप अपने प्रेफरेंस के हिसाब से सही कार अपने लिए चुन सकते हो। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में मैंने जो कंपैरिजन किया है उससे आपका डाउट बहुत हद तक क्लियर हो गया होगा। वैसे एक और डाउट रहता है कि मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में क्या डिफरेंस है और कौन बेहतर है, तो इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Goodbye.